दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल civil site visit में। तो आज के वीडियो होने वाला है हमारा क्रैक्स पे कि देखो कोई भी घर की कंस्ट्रक्शन अगर आप करवा रहे हो तो आपके लिए ही ये वीडियो है, क्योंकि अगर ये वीडियो नहीं देखोगे तो आपके घर के साथ भी ऐसा हो सकता है। सामने जैसे आप देख रहे हो स्लैब में से पपड़ी बन के निकल रहा है, क्रैक्स आ रहे हैं, मतलब प्लास्टर किया और आपको तीसरे चौथे दिन उसमें क्रैक्स दिखने लग पड़े, या डबल ए सी ब्लॉक यूज़ किया या क्रैक्स दिखने लग पड़े, तो काफ़ी वजह से आपका सीमेंट उतर जाता है, क्रैक्स दिखने लग पड़ते हैं, आपका सीमेंट कंक्रीट वीक पड़ जाता है, मतलब टूटने लग पड़ता है। ऐसे मतलब हाथ से दबाओगे ज़ोर से अगर किसी चीज़ से मारोगे तो एकदम से एग्रीगेट छूट जाएगा, निकल जाएगा। तो उस सबसे एक अच्छा सोल्यूशन मैं ले आया हूँ, आपके घर में क्रैक्स आना रुको जाएंगे, मतलब श्रिंकेज क्रैक्स आपको देखने नहीं मिलेंगे। जो प्रोडक्ट मैं आपको बताऊंगा उसकी मैं फुल डिटेल देता हूं, कैसे यूज़ करना है, क्या क्या है, सब चीज़ें इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। जो प्रोडक्ट मैं आपको बोल रहा हूँ वो मेरे हाथ में या सामने आप देख रहे हो, Recron 3s fibre, मतलब 6S भी आता है, 3S भी आता है, मतलब सिंपल भाषा में अगर मैं समझाऊं ये फाइबर होता है जो हम यूज़ करते हैं। अगर आप इसको प्लास्टर या कंक्रीट में यूज़ करते हो तो काफ़ी ज़्यादा हद तक इफेक्ट पड़ता है, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथ मिलती है, क्रैक्स कम हो जाते हैं, काफ़ी चीज़ें होती हैं। आगे मैं क्लियर करने वाला हूँ सब कहाँ से मिलेगा, क्योंकि आपको ये ईजिली मिलेगा नहीं ये प्रोडक्ट कहाँ से मिलेगा, डोज कितना डालना है, क्योंकि और ये काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली नहीं है कि अगर सोच रहे होगे कि कुछ नया प्रोडक्ट है तो काफ़ी कॉस्टली होगा, कोई कॉस्टली नहीं होने वाला है। The new generation secondary reinforcement material for construction industry, Recron 3s fibre Reliance का प्रोडक्ट है ये। ऐसे तो आपको काफ़ी कंपनीज का मिल जाएगा। और एक मैं सिंपल सी आपको बताऊं, ये होता आपने पिल्लो यूज़ किए होंगे, पिल्लो में भी ये डाला जाता है। तो अगर हम, जैसे मैंने स्टार्टिंग में आपको वीडियो में देखा था, आपको स्लैब कुछ ऐसी दिख रही थी, या आपके घर में जो क्रैक्स कुछ ऐसे आते हैं, या मतलब कोई भी प्री कास्ट आप करते हो ढक्कन वगैरह उसमें क्रैक्स आते हैं, तो इसको आप किसी में भी यूज़ करोगे आपको श्रिंकेज क्रैक्स जो होते हैं, छोटे छोटे क्रैक्स आपको दिखते होंगे। जब भी आप प्लास्टर करवाओगे तो उसमें क्रैक्स दिखते हैं आपको, ऐसे मतलब हॉरिजॉन्टल निकले हुए हैं, वर्टिकल आए हैं, ऐसे मतलब पूरा जाला जैसा बना है क्रैक्स का, वो क्रैक्स होते हैं श्रिंकेज क्रैक्स। आप क्यूरिंग नहीं करोगे या आपका सीमेंट फट जाएगा उसकी वजह से। तो अगर आप Recron 3s fibre use करते हो तो कभी भी आपको क्रैक नहीं दिखेंगे। अभी हम इसकी एप्लीकेशन पढ़ते हैं, क्योंकि ये जो बैग है फुल पैकेज है, ये बैग ये बैग भी मैं बताऊंगा कहाँ से मिलेगा। एप्लीकेशन है आरसीसी, पीसीसी, अगर आप लिंटल में कर रहे हो, बीम में, कॉलम में, Flooring या ब्लाल प्लास्टिंग में आप इसको यूज़ करोगे तो कुछ नहीं होगा। बाकी foundation, tank, manhole cover, tile plastering, road pavement, hollow block, precast, कहीं भी आप इसको यूज़ करोगे, जहां भी आप सीमेंट यूज़ करते हो, आपको Recron यूज़ करोगे तो काफ़ी अच्छा इफेक्ट, काफ़ी अच्छी स्ट्रेंथ आपको मिलेगी। ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है, ये अपने ओपिनियन से मैं आपको बता रहा हूँ, एक अच्छा प्रोडक्ट आपके लिए होने वाला है। बाकी अगर हम इसकी एडवांटेजेस की बात करें कि इसकी एडवांटेज क्या है, वो मैं आपको बता देता हूँ। उसके बाद मैं आपको बताने वाला हूँ इसको, इसका डोज कैसे लेना है और मिक्सिंग कैसे करनी है, सब चीज़ें आगे वीडियो में पता चलने वाली हैं। अगर एडवांटेजेस की बात करूँ, रिबाउंड लॉस जो होता है मतलब 50 से 70% होता है। आपकी जो भी मोटार होती है मतलब काफ़ी एक्सपेंसिव पड़ती है, उसमें सबको सीमेंट ज़्यादा डालना पड़ता है, ये सब डालना पड़ता है। और जैसे ही टाइम कंज्यूम चलता जाता है तो जो आपकी मोटार होती है वो मतलब उसकी स्ट्रेंथ कम होती रहती है। लेकिन आप अगर आप ये डालते हो तो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट उसमें मिलता है। पहली चीज़ आप देख रहे हो reduce crack during plastering and hardening stage, मतलब जैसे हम प्लास्टर करते हैं उसमें क्रैक आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। Recron डाला होगा तो आपको वहाँ क्रैक देखने को नहीं मिलेंगे। और दूसरी चीज़ आपने देखा होगा, आप जो भी टंकी बनाते हो या कहीं भी कुछ वाटर स्ट्रक्चर बनाते हो उसमें से पानी सीपेज का काफ़ी ज़्यादा डर रहता है। लेकिन अगर आप ये यूज़ करते हो तो वहाँ भी आपकी टंकी में इसके प्लास्टिंग के दौरान, कंक्रीटिंग के दौरान आपको Recron 3s fibre डाल देना है, तो आपको वहाँ से पानी निकलना जहाँ उसमें से सीपेज होना कम और काफ़ी बंद हो जाएगा। अभी जो कॉर्नर्स होते हैं हमारे, कॉलम के हो गए, दीवारों के कॉर्नर्स हो गए, विंडो के कॉर्नर्स हो गए, मोस्टली आपको वहाँ क्रैक्स देखने को मिलेंगे। लेकिन आप Recron 3s fibre अगर यूज़ करते हो तो वहाँ भी क्रैक आपको नहीं मिलेंगे, ये गारंटी हो जाती है। क्योंकि जो Recron थ्री फाइबर फाइबर होता है, फाइबर होता है जो सिंपल फाइबर, देखो इस पर वीडियो बना चुका हूँ, तीन चार किस्म के फाइबर होते हैं। इसमें मैं सिर्फ जो सिंपल फाइबर होता है, आप इसको नाइलन का फाइबर बोल सकते हो, वो यूज़ करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट होता है, क्योंकि ये मतलब एक बॉन्ड बनाता है, सबको पकड़ के रखता है जो भी मटेरियल होता है। और लाइफ के साथ ये जब इसको पानी लगेगा, ये पानी को सीपेज नहीं होने देगा। देखो अगली चीज़ अगर मैं बताऊँ इसका डोसेज कैसे देना, मैं डोसेज आपको मिक्स कैसे करना है। अगर आप एक क्यूबिक मीटर कंक्रीट बनाते हो, मतलब एक क्यूबिक मीटर माल बनाते हो, उसमें 900 ग्राम आपको जो 12 M M Recron three S fibre आता है वो आपको डालना है। अगर आप प्लास्टर करते हो तो सिक्स एम एम का छोटा सा आता है, सिक्स एम एम जो अभी मैंने आपको दिखाया वो सिक्स एम एम वाला था, वो आपको 125 ग्राम डालना है एक के जी, मतलब 50 के जी बैग के सीमेंट, मतलब एक सीमेंट, एक बैग सीमेंट आप बना रहे हो माल, तो उसमें 125 ग्राम आपको डालना है। वन रेशो फोर का आप बनाओ, एक मतलब एक रेशो में सीमेंट और चार रेशो में आप सैंड डालो, तो उसमें आपको six M M Recron use करोगे तो आपको प्लास्टर में और कंक्रीट में क्रैक्स दिखना काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएंगे और आपको एक सीमेंट को एक अच्छी बॉन्ड, मतलब एक अच्छी स्ट्रेंथ मिलेगी, ये आपको पक्का है। नेक्स्ट चीज़ है इसकी आपको यूज़ कैसे करना है, मतलब बनाना कैसे है इसका माल। देखो जो भी आप अगर मिक्सर में यूज़ कर रहे हो तो उसमें आपको जैसे आपने सब कुछ डाल दिया तो उसमें 2-3 लीटर बाल्टी में पानी लेना है, उसमें आपको Recron डाल देना है। जितना भी आपको कंक्रीट उसमें बन रहा है, एक बोरी का बन रहा है, दो बोरी का, तीन बोरी का माल, एक बोरी में 125 ग्राम डालना है, तो उस हिसाब से हमें उसमें बाल्टी में मिला के उसको मिक्सर में डाल देना है। अगर आप मैन्युअली मिक्स कर रहे हो तो आपको क्या करना है, जो बाल्टी होती है उसमें आपको 125 ग्राम Recron डालना है। एक बैग का एक सीमेंट बैग का माल बना रहे हो तो उसमें भी आपको डाल देना है और उसको अच्छे से मिक्स कर लेना। और जब जैसे आपको पता है अगर आप हैंड मिक्सिंग कर रहे हो, आप पहले पौंड जैसे बनाते हो उसमें पानी डाल देते हो, उसी में आपको Recron 3s fibre डाल देना है और उसको अच्छे से मिक्स करना है।
कुछ पाँच से दस मिनट तक उसको अच्छे से मिक्स कर देना है। जब एक बार मिक्स हो जाए, फिर अगर आप उसको प्लास्टर में या कंक्रीट में यूज़ करते हो तो आपको क्रैक से, पपड़ी से और कुछ हद तक डैम्पनेस से भी निजात मिलेगी, क्योंकि काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। आपको यूट्यूब पे या गूगल पे या कोई आपको ऐसे कंसल्ट नहीं करेगा, ये प्रोडक्ट नहीं मिलेगा आपको। लेकिन civil site visit आपको ऐसी ऐसी चीज़ें देता है जो कोई चैनल आपको प्रोवाइड नहीं कर पाएगा। और मैं यही चाहता हूँ कि आपको कुछ नया नया मिलता रहे, आप सीखते रहो, ग्रो करते रहो। तो आज का वीडियो भी उसी पे था जो Recron 3s fibre है, और इसको इन्होंने नोट लिखा है, इसको एक रिइंफोर्समेंट की तरह मत लेना कि ये रिइंफोर्समेंट है, अगर हम सरिया नहीं डालेगा चलेगा क्योंकि सर बोल रहे हैं स्ट्रेंथ मिलेगी, ऐसा कुछ नहीं है। बाकी सब चीज़ें ओल्ड प्रोसेस की तरह आपको करना है, लेकिन आपको उसमें Recron 3s fibre डालोगे तो अच्छा कुछ नया आपको मिलेगा। अगर मैं बताऊं, जैसे मैंने कहा था स्टार्टिंग में, मैं आपको बताऊंगा कि आपको मिलेगा कहाँ से। देखो, ये अमेज़ोन से अगर आप सर्च करते हो अमेज़ोन से मिल जाएगा। बाकी अगर आप गूगल पे सर्च करते हो, इंडिया मार्ट भी प्रोवाइड करवाता है, वहाँ से भी मिल जाएगा। और अगर आपको नहीं मिल रहा फिर कमेंट करना, मैं आपको एक और जगह बताऊंगा, डायरेक्ट फैक्ट्री से आप इसको बाय कर सकते हो, आप इसका होलसेल भी कर सकते हो, जो भी करना है आपको कर सकते हो। बाकी ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्रोडक्ट है जो अगर डालते हो, क्योंकि सबको नहीं पता है प्लास्टर के बारे में, मतलब इसमें डालेंगे तो अच्छा कुछ इफेक्ट मिलेगा और ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है, सस्ता ही मिल जाएगा आपको। एक बैग भी आपको अगर मैं एक किलो का बैग बोलूँ, एक किलो 3s fibre, तो तीन सौ साढ़े तीन सौ में मिल जाएगा। और आपके घर में ज़्यादा कंक्रीट तो लगेगा नहीं, मतलब लगा लो कोई दस एम क्यूब लग रहा है तो आपका ये काम हज़ार दो हज़ार रुपये में हो जाएगा, अगर छोटा घर हज़ार स्क्वायर फीट या दो हज़ार स्क्वायर फीट का घर होता है। तो ऐसी वीडियो आपको हमारे चैनल पे मिलती रहेंगी। बस आपका प्यार चाहिए, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, बेल आइकन दबा लो और लाइक किया करो वीडियो को। Thank you guys.